तो दोस्तो क्या आप भी 2024 में Hero Splendor लेने का सोच रहे हो तो ये वीडियो जरूर देखना है इसमें मैं आपको बताने वाला हूँ Hero Splendor टोटल कितने models में आती हैं सभी models का on-road price क्या है और सभी में on-road price जब आपको ज़्यादा और कम करहेगा तो क्या कुछ difference देखने को मिलता ह है आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ तो चैनल पर अभी पहली बार आये होगे तो subscribe करके bell icon को दबा लेना और if already आपने subscribe किया है तो वीडियो को like कर देना और अपने दोस्तों में जयादा share करना जो भी Hero Splendor ये लेने वाले हैं उनके तक ये वीडियो ज देखने को मिलेगा ये कोई update नहीं है बट हाँ इसके side portion में ये जो आपको graphics दिख रहा है ये इस बार का updation हुआ है यहाँ पर update किया है company ने और headlight section की बात करें तो यहाँ पर आपको हेलोजन में reflector burst आपको headlight देखने को मिलता है turn indicator की बात करें तो ये आपको ultimately bulb में ही देख देखने को मिलता है suspension section की बात करें तो यहाँ पर आप देखोगे telescopic type का आपको suspension भी देखने को मिलता है जो कि normal सभी बाइकों में मिलता है commuter bikes में वो आपको suspension मिलता है काफी अच्छा dimensions के साथ इसका suspension डिजाइन किया गया है इसके साथ front की tear section की अगर बात करें तो यहाँ पर brake है यह तो IBS braking system है integrated braking system जो कि braking में सबसे down है सबसे best होता है ABS फिर integrated वाला सबसे last और बीच वाला combi braking system इंगन section की बात करें तो यहाँ पर आपको 97.2 cc का air cooled four stroke single cylinder का engine मिलता है जो की 8.02 PS की maximum power प्रोवाइड कराती है 8000 rpm और 8.05 Nm के torque प्रोवाइड कराती है 6000 rpm और 8.05 Nm के torque प्र injection देख सकते हो full speed top gearbox के साथ है kick मिलता है यह जो बाइक है fully fuel injection है engine का head है उसका आपको लेटा हुआ मिलेगा खड़ा हुआ नहीं मिलता है पूरा का पूरा power start के साथ है fuel injection के साथ है single horn के साथ देखने को मिलेगा और वहीं बात करते हैं इस बाइक की overall dimensions यानि look wise की सबसे पहले त लिन्थ की बात करें तो यहां पे 2000 mm के आसपास इसकी overall length देखने को मिलती है विड़् की बात करें तो 720 mm के आसपास इसकी width मिलती है और height की बात करें तो 7 आपको 20 mm width है और ground clearance 165 mm के आसपास इसकी ground clearance मिलेगी वील बेस की बात करें तो आपको 1236 mm के आसपास इसकी वील बेस मिलती है और टोटल कर्ब वेट यानी भाईया कितने kg की ये बाईक है 112 kg की आपको ये कर्ब वेट देखने को मिलती है और यहाँ पे चैन सौकेट के पास आप देखोगे तो पूरा का पूरा आपको covered आपको इसका चैन सौकेट देखने को मिलता है जो कि काफी ज़्यादा best है धूल, मिट्टी, कीचड आपको चैन में नहीं पड़ेगा तो कोई भी issues नहीं होने वाले हैं पीछे की टैर सेक्शन की बात करें तो यहाँ पे आपको 80 by 100 सेक्शन का 18 इंच का टैर मिलता है वहीं brake diameter की बात करें वह मैं आपको आगे बताता हूँ सबसे पहला तो इसका जो front का टैर है वही टैर आपको इसका rear का भी मिलता है यानि front और rear का टैर जो है तो बहुत ज़्यादा अच्छा है accident chances जो है वो कम होंगे जो कि आप देखते थे हमेशा side stand लगा के लोग चलते थे और गिर जाते थे वो चीज़ को company ने ध्यान दिया है पीछे में बात करें तो यहाँ पे यह देखो यहाँ पे आपको यह जो चीज़ है अपने adjust के साब से आप इसको adjust भी कर सकते हैं weight के साब से बात करते हैं यहाँ पे exhaust के पास तो यहाँ पे देखो के chrome का plate देखने को मिलता है और वहीं कीक के साथ मिलता है fuel tank यह अगर बात करें तो यहाँ पे आप देखो पूरा का पूरा अच्छा design के साथ मिलता है stickering के साथ मिलता है proper work किया है company ने इसमें 9.8 liter का आपको यहाँ पे इसका fuel tank का capacity देखने को मिलता है और यह जो बाइक है ना BA6 phase 2 E20 flex fuel OBD2 के norms पे बनाई गई है यानि आप इस बाइक में पूरा का पूरा analog meter मिलता है distal नहीं मिलता है speedometer मिलता है odometer मिलता है और एक side stand का warning मिलता है इस side में देखो के तो आपको यहाँ पे मिल जाता है यहाँ high beam, low beam, turn indicator और horn बाकी fuel gauge मिलता है neutral का engine malware function और यह देखो self का option है यहाँ पे अभी आपको इस बाइक का एक बार exhaust sound check out कराता हूं है exhaust आप सुनना और बताना कमेंट करकी कि आपको इसका exhaust कैसा लगा तो आपको इस बाइक का exhaust कैसा लगा आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हैं बाकि मिल्टर कंसोल देखी रहोगे पूरा का पूरा आपको इसका analog का मेंटर कंसोल देखने को मिलेगा एक USB charging socket भी देखने को मिल जाता है जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा features के रूप में देदिया गया है safety के रूप में देदिया गया है और अब बात करते हैं price की तो बहिया सबसे पहले तो यहाँ पे आप देखोगे हमारे सामने hero splendor की 4-4 model है पहला model यह base model है base model में आपको क्या नहीं मिलता है i3s यहाँ पे blue color का एक बटन होता i3s बटन वो नहीं मिलता है जिसके कारण इसका जो on road price है वो 90,000 रुपीज है 90,000 रुपे में यह आती है और इससे उपर अगर आ जाते हैं तो इसमें देखो i3s बटन मिलेगा यहाँ पे अपजब करो यहाँ पे दिख रहा है आपको blue color का i3s बटन मिलता है तो यह i3s बटन से आपको इसका जो प्राइस है वो 92,000 हो जाता है तो यह सारी चीज़े हैं इसके बाद सबसे ज़्यादा महेंगी गाड़ी स्प्लेंडर की X-TEC X-TEC में आपको front में LED DRLs देखने को मिलता है मिटर कंसोल इसका digital मिलता है ग्राफिक्स बिलकुल इसके बदल दिये गया है और USB Charging Sockets भी दे दिये गया है मतब थोड़ा सा अपडेट किया गया है और अपडेट करके इसका जो प्राइस आता है वो 95,000 के आजपास हमारे हाँ जारखंड आनन रोटो बाइक्स में आपको ये देखने को मिलता है इसके बाद थोड़ा सा अपडेट करके कमपनी ने Splendor Plus को 01 मॉडल निकाला है जो कि पूरा का पूरा मैट के साथ है मॉडिफाई किया हुआ है इसमें आपको एक्स्ट्रा मॉडिफाई करनाने का कोई ज़रूत नहीं है इसका जो प्राइस कंपनी ने निकाला है वो अन रोड प्राइस है हमारे यहां 93,000 93,000 में आपको ये Hero Splendor की बाइक मिलेगी तो ये था भाई Hero Splendor की सभी बाइकों की मॉडल और मैंने आपको प्राइस भी बता दिया वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्षिन में जरूर बताइएगा चैनल पर पहली बार होगे तो सब्सक्राइब करके बेल आइकर तो दोबारा नहीं बूलिएगा चलिए मिलते नेक्स जे नेक्स वीडियो के साथ तक के लिए धन्यवाद जे हिंद जे भारत बंदे मातरा